अध्याग जी अत्यांतु दुख के साथ इस सदन को शान्ती प्लीज कोई भी बात भी करेगा सुचित करना पड़ा है कि वर्तमान बिधान सभा के माने सदस्य सिस आस्तोस टंडन गोपाल जी का नौ नौमबर 2023 को लगवग 63 वर्ष की आयू में निधन हो गया वे लंबे समय से अस्वस्त चल लए थे उनका समय निधन हम सब के लिए दुखद है सिस आस्तोस टंडन इस सदन के बरिष्ट सदस्यों में ऐसे थे वर्ष 2014 के अपचनाओं में निरवाचन छेतर लखनो पूर्व से वे भारती जनता पार्टी के टिकट पर पहली बार विधान सभा सदस्य निरवाची थ्वेत तत्पसाथ वर्ष्ट 2017 तथा 2022 में लगातार तीसरी बार इस सदन के के लिए निरवाची थ्वेत वे विधान सभा की नियम समिती प्रस नियम संदर्व समिती तवरतमान में विशासितिकार समिती के सदस्य थे 2017 से 2022 तक उन्होंने सरकार में काड़नेट मंतरी की रूप में भी कारे किया रावदिक सिक्सा यम चिकिस्सा सिक्सा तानगर विकास विभात के मंतरी की रूप में उन्होंने अपने दाहित वका कुसलता पुरवक निर्वाहन भी किया एक कुसल मंतरी की रूप में स्यास्तोस टंडन की प्रियाग राज कुम 2019 के भब्यायुजन अयोद्या में 200 कारिक्रम वन डिस्टिक वन मेडिकल कॉलेज दातक्नीकी सिक्सा के उन्होंनेट विकास के कारिक्रमों में एक महत्वपूर्ण और सकारात्मक भूमिका थी प्रदेश की राजनीती में उनका लंबा रिस्तारा है राजनीती गुण उन्हें विरासत में मिले थे चात्र जीवन से ही वे अखिल भारते विद्यारती परिशत में सक्रिय रहे वर्स 1980 में भारते जन्ता पार्टी युआ मोर्चा के मान अगर हिकाई के उपाद्धक्स बनने के बाद वे सक्रिय राजनीती में आये भारते जन्ता पार्टी की प्रदेश हिकाई के मंत्री प्रदेश उपाद्धक्स भी रहे पार्टी संगटन की एक कार्यों का उन्हें गैरान वो था एक कर्मत ता समर्पित नेता की रूप में उनका योगतान सद्यो में तकूल रहा स्यास्तों स्टेंडन की छवी एक सरल और विवार को सल बैक्टी की रूप में थी हर वर्ग में वे लोग प्रिय थे इसने से लोग उन्हें गोपाल जी के नाम से पकारते थे एक समर्पित जन परतिनीजी की रूप में लखनों ता प्रदेश के विकास में उनका विशेष योगदान रहा कॉमर्श यों बैंकिंग छेत्र में उनकी गहरी डूची थी वे उन्हें बैंक आप इंडिया के निदेशक भी रहे वे से अनपोना ट्रस्ट रमसाला से कोनेश्वर महादेव मंदिर ट्रस्ट ता से लालजी टंडन पॉंडेशन ट्रस्ट के अध्यक्स ता से कालीचन पीजी कॉलेज के ट्रस्टी की रूप में वे भी नधार्मिक सामाजिक यम सैक्षनिक कारियों से भी जुड़े रहे स्यास्तो स्टंडन के निधन से प्रदेश ने एक समर्पित नेता यम कुसल रासनितिक्यक हो दिया है उनके निधन से प्रदेश यम पार्टी की अपूर्णी अच्छती हुई है मैं उनके प्रति सरधा सुमन्पित करता हूँ और इस वर से उनकी आत्मा की सांतिकी कामना करते वे आपसे बिनम्र अन्रोत करता हूँ कि हम सब की ओर से दुखी परिजनों के प्रति हमारी संबेदना को पहुँचाने की किरपा करें मौदे इसके साथ ही इस सदन के पूरो मानिय सदस्यों को जिनकी संख्यान नो है उन सभी के प्रतिभी मैं सदन की ओर से अपने पाल्टी की ओर से नंबर सर्धान जलियर टिप करता हूँ मानिय नेता पर दिपक्च धन्यवाद अद्धिक्ष मौदे मानिय नेता पर दिपक्ष मौदे इस सदन के हमारे वरिष साथ ही श्री आस्तोस टंडन गुपाल जी का 9 नुम्बर 2023 को निधन हो गया है हम सब उनके साखस्मेक निधन से दुखी है श्री आस्तोस टंडन गुपाल जी ने तीसी बार सदन के सदन निर्वाचित हुए थे वो पहली बार दोया uncond häv के उपचुनाव में निर्वाचित हुए उसके बार वो 70.68 विधन सबा के लिए लगातार निर्वाचित हुए वे विधन सबा के कई समितियों के सदन भी रहे और सरकार में मंत्री रहकर के भी उन्होंने बहुत अच्छा विभाग को चलाने का काम किया मानिया अध्यक्ष मौदे जैसा हम सबको विदित है उनके पिता सुर्गी स्री लाल जी टंडन इस सदन के वरिश सदस विभिनि सरकारों में मंत्री कई प्रदेसों में राज पाल रहे सुर्गी लाल जी टंडन जी की नके वर राजनेतिक विश्रासत को उनके द्वारा समाला गया बल्कि उनके विक्तित की छवी भी उनमें देखने को मिलती थी श्री आस्तोस टंडन गोपाल जी एक अत्यंत बिलनसार, ब्रदभासी और एक सरल वेक्तित नेता के रूप में लखनों की जनता में बहुत ही लोग प्रिय थे श्री आस्तोस टंडन गोपाल जी एक विवहार कुशल इवं समर्पित जन नेता थे अपने छेत के विकास कारद थे समाज के वन्चित एवं गरीब वर्गों के उत्थान के लिए वो सदत प्रतिंशील रहे सेवा भाव के कारड अपने छेत में उनकी इच्छ भी एक लोग प्रिय नेता की भी थी शी आस्तोस रणन गुपाल जी के निधन से प्रदेश ने एक युवा नेता एवं कुशल रानतिक को खो दिया है उनके निधन से समाज की अपूर छतिय हुई है मैं उनके प्रतिश्दा सुमन अर्पित करता हूँ और यिश्वर से उनकी आत्मा की शान्ती की कामना करते हुए उनके दुखी परजनों के प्रतिहार्दिक सविन्ना वैद करता हूँ अद्धेक्ष मोदेश के साथ साथ हमारे सदन के कई सदस्य वो आज हमारे बीच में नहीं है नौ भूत्पू सदस्यों का निधन भी हुआ है जिसमें खालिद गौरी जी किश्क किंकर सिंग जी राम पालियादव श्री नरेश चन जी श्री जगवीर सिंग श्री गनपर सिंग डॉक्टर दिनेश जोहरी श्री अनिल कुमा दोहरे श्री महवीर सिंग राना अद्देक्ष मौदे इन में से कई मानिस दर से ऐसे रहें जिनके साथ हम लोगों को काम करने का मौका मिला है समय समय पर उनके बीच में हम लोग रादनीत के कई कारकमों में शामिर रहे हैं हम सब दुखी हैं उनके जाने के बात मैं अद्देक्ष मौदे अनिल कुमा दोहरी जी के बारे में कहना चाहता हूँ हमारे एक अनोज बिजानस्वा छेत के वो बिधायक थे और जब शुरुआत मैंने रादनीत की थी उस समय से वो लगातार हमारे साथ रहे और कभी कभी अद्देक्ष मौदे जो हम रादनीत में रहते हैं तो अपनी बीमारी को भी छिपा जाते हैं मुझे बाद में जानकारी हुई अद्देक्ष मौदे कि चुनाओ के दोरान उन्हें इस बात का अभास हुआ था कोई गंभीर बीमारी है उनके अंदर चेक अप कराने के बाद भी जो डॉक्टर से सला दी वो नहीं माने और अद्देक्ष मौदे चालिस दिन जिस दिन वो डेडेक्ट हुए उस बीमारी से चालिस दिन वो हुए जब वो हमारे बीच में नहीं अद्देक्ष मौदे उन्होंने इलाज नकेबल यहां की प्रतिस्टित हॉस्पिटल्स में कराया बलकि देश का सबसे प्रतिस्टित प्रीमियर इंस्ट्यूशन मिदानता गुरगावा वहां भी इलाज कराया और मैं उनके परिवार के भी लगाता संपर्ग में रहा उनके परिवार के लोग उस अस्पतार से संतुष नहीं थी तो वो बिधायक जी को PGI में लेकर के आए मैं खुद देखने गया मैंने देखा कि इलाज अच्छा चला है बहुत इलाज हुआ लेकिन उसके बाद भी हम लोग उन्हें बिधायक जी को डॉक्टर और हम सब लोग कोई नहीं बचा पाया अद्देख बहुत यह बात मैं इसलिए बता रहा हूँ कई महतपूर लोगों ने कैंसर जैसी बीमारी ने जान ली है और क्योंकि हम लोग राजनीत में रहते हैं क्योंकि हमें काम करना है समाज में हमारी छब क्या है समाज में ना जाने हमारे दोस्त ना जाने इसलिए बीमारी को भी छपाते है और कैंसर जैसी गंभीर बीमारी केबल एक नहीं मैं जानता हूँ बहुत सारे मैधपूर्ड लोग हैं जिनको इस गंभीर बीमारी से सामना करना पड़ा जान चली गई अद्धश मुझे मुझे याद आता है समाजादी पार्टी का एक बहुत ही मैधपूर कारकरता जिम्मेदान नेता उसको एक बीमारी हुई उसका एंस में इलाज हुआ एंस में सबसे बड़े डॉक्टर लों ने ऑपरेट किया उसका लेकिन उसके कुछ दिनों बाद फिर वो जनरेट हो गया कैंसर दुनिया की सबसे बड़ी जगह स्रोन होस्पिटल जिसमें करोनों का खर्च हुआ और उसके बाद भी हम लोग उसको नहीं बचा पाए वो अगर केवल कुछ दिन और जिन्दा रहता तो शायद उस बीमारी का उपरेट होने के बाद वो दुनिया का पहला पेशिंट बनता जो इतने दिनों तक जी पाता अद्देश बौदे की बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये गंभी बीमारी लगातार बढ़ती चली जा रही है अद्देश बौदे मैं आपके मार्दिन से नेता सदन की भावना को समझते हो जो उन्होंने विक्त की है कैंसर जैसी गंभी बीमारी के लिए क्योंकि उत्तर प्रदेश सबसे बड़ा प्रदेश है 24 करोड लोग है और अगर डेटा हम निकालेंगे और डेटा पर अगर हम जाएंगे तो ये गंभी बीमारी लगाता बढ़ती चली जा रही है अनिल दोरे हमने खोया 40 दिन के अंदर बहुत सारे लोगों को हम लोग खोते हैं कम से कम सरकार इस पे ध्यान दे और जो इस्टिट चल ले हैं उन इस्टिट को कैसे और मजबूत करें जिससे कि कोई हमारे बीच का इस गंवीर बीमारी से अगर पीड़े तो तो उसे अच्छा इलाज मिलना सके मैं आपके माद्यम से इनके प्रत समेदना प्रकट करता हूँ मैं आपका धनिवाद देता हूँ मैं अपनी तरफ से अपनी पार्टी के तरफ से और सभी दलों की नेताओं की तरफ से मैं इन सभी विदायकों को याद करता हूँ बहुत धनिवाद नेता अपना दल लेस श्री रामनिवास वर्माजी अधर्णी अध्यक जी उत्तर प्रदेश के पूर मंत्री वाल लक्नोल से वाजपा विदायक आस्तोष टंडन जी गोपाल जी का लंबी बीमारी के बाद किस्व वर्ष की आयु में नौ नमबर 1923 को निधन हो गया गोपाल जी के निधन से आज पूरा सदन सो कार्पूल है टंडन जी का जन 12 माई 1906 को उत्तर प्रदेश की राजबानी लखनों में हुआ वो भारती जन्ता पार्टी के बरिस्ट में था वापूर राजपाल लाज़ी टंडन जी के पुतर थे उन्होंने लखनों विस्विद्याले से असना तक के डिग्री प्राप्स की है तंडन जी सोली विधानसवाज जो प्रदेश की निर्वाचित हुए वा दूसरी वार सत्री विधानसवाज के सदस के रूप में निर्वाचित होकर तंडन जी मानिए योगी आतितनाजी के मंत्रमंडल में राद्वीक सिच्छा वाची किस्छा सिच्छा नगर विकास जैसे बिवन बिवागों के मंत्री के रूप में अपने दायत्तों का कुसल का फुर्बत मिरवान कि अवा तीसरी बार अठारवी विदांसवाज के सदस में राकित किये चंदन जी समाज के सभी वर्गों में बहुत ही लोग दिये रहे और आजीवन समाज के सभी वर्गों के उठान के लिए संगर सरुत रहे है आस्तों चंदन जी के निजन से प्रदेश वा समाज की अपनी छत्वी एक जन्त्री कर्मट जहरु राजनेता के रूप में वह सदय व्याद किये जाएंगे मैं अपने वह अपने दल की ओर से तथा इस सदन की ओर से मैं उनको अपनी तरफ से सिदा सुमन अक्टित करते लिए इस वर से कातना करता हूं कि दिवंगे रातना को अपने से चलों में स्थान दे और सोकाती प्रद्णों प्यता चैने के सक्तित पतान करें मानी रेट पिता राश्ची लोग दूसी राजपाल बालें आज अच्छन तुख है कि हमारे साथी इस सदन के मानने है सदस्य स्रीर आसुत उस्टनन गोपाल जी का जन्म 9 नमबर 1923 को लगबग वो 63 वर्स की आयुके थे उनका निदन हो गया उनका असमस्य निदन हम सबके लिए बहुत दुगदाई है इनका राईनितिक में संसद्य छेत्र में काफी अनभव था उनको राईनिति में कार्य करने की प्रेणा उनके पिता लाल जी टंडन जी जो एक परसिद विष्ट राईनितिक थे के द्वारा विरासप में मिली श्री आशुतोस टंडन उत्तर प्रदेश की वरत्मान विधान सबा में तीसरी बार लखनों पूर से विरान सबा के सदस्या के रूप में निरवाजित हुए थे ये सर्व पर्खम उपचुनाओं में वर्स 2014 में तत परस्चाथ 2017 में और 2022 में निरवाचन छेतर लखनों पूर से विधान सबास सदस्या के रूप में निरवाजित हुए ये विधान सबा की उनके मैत्पून समेतियों के सदस्या रहे और उत्तर परदेश सरकार में केडमेट मंत्री भी रहे आसुकोस टंडन जी के निदन से परदेश ने एक कुशल राईनितिक आयों सामाजिक से भी खो दिये हैं आज पूरा सदन शोकाकुल है मैं अपनी और से और अपनी पार्टी की धास्चे लोगदल की और से इश्वर से प्रात्मा करता हूं कि उनकी दिवंदत आत्मा को शान्ती परदान करें और उनके शोकाकुल परिवार्द को इस गहन दुख को सहन करने की शक्ती दे हमारे इसी सदन के फूर नो सदस्चे सदस्चों का निदन हुआ है मैं अपनी और अपनी पार्टी के और से उनके लिए भी प्रम्पिता परमेश्वर से प्राद्ना करता हूं कि आपके द्वारा उनके शोकाकुल परिवार तक शान्ती देने के प्रदा करें मानी निता निर्बल इंडियन शोषित हमारा अपना आम दल शेहनिल कुमार्टी पार्टी अद्मिय अध्यर जी कि हम सब के लिए बहुत ही दुख का उसर है कि हमारे अठ्रहमी बिधान सभा के एक बहुत थी महत्तोपूर सदस्या जो जीवन परियंत समाज सेवा में और राजिती छेत्र में जन सेवा में लगे रहे उनका आकस्निक निधन हुआ यह हम सब के लिए बहुत ही दुख का विशय है आधनी आश्तोस्त पंदन जी गोपाल जी जो उत्तरप्रदेश के पूर मंत्री रहे लखनो से भाश्पाद धायक रहे उनकी मात्र 63 वर्ष के उमर में उनका दिहावसान पूरे समाज के लिए पूरे प्रदेश के लिए बहुत ही दुखद रहा टंडर जी का जन्म 12 में 1960 को हुआ था उन्होंने लखनोवी सिद्याले से खला स्थात्र की डिगरी के साथ साथ उच्छी सिच्छा प्राप्त की थी 2014 में पहली बार उप्चुनाओं में वो सदन का सदस हुए थे और फिर 17 या 58 विधान सभा के लगातार सदस से रहे श्री योगियादिक नाजी के मंत्रमंडल में प्रावजिक सिच्छा नगर विकास जैसे विविन विवहों के मंत्री के रूप में उन्होंने अपने दाईतों का निर्वा किया उनका ये बहुत ही सम्रिध राजितिक परिवार हम सभी जानते हैं कि पूर्व मंत्री और कई प्रदेशों के राजिपाल रहे आधनी लाजी टंजन जी का उन्होंने उनके लाजी टंजन जी के परिवार में उन्हों जर्म लिया और टंजन जी के सम्रिध रिवरासत को आगे बढ़ाया मैं आज उनके लिए निस्वर से प्रात्ना करता हूँ और अस्वकुरित सर्थांजली अर्पित करते हुए उनके परिवार को ऐसे दुख का उठाने की छमता प्रदान करने की प्रात्ना करता हूँ साथी साथ उत्तर प्रदेश के पूर्व विधाय गण इनकी संख्या नौ है श्री खालिप जोरी जी हर्दोई से स्रीकेश सिंकर सिंग्जी बस्ती से रामपाले आदो जी सितापुर से नरेश्चन जी लखेंपुर खीरी से जगबीर सिंग्जी अलिगर से गनपस सिंग्जी महराजयन से टाक्टर दिनेश चोधरी जी बरेली से अनिलकुमार जोहरे जी कन्नोज से महावीर सिर्णाला जी साहनपुल से इन हमारे नौ पूर्व सद्यस्यों की भी मृत्यु हुई है उनके लिए भी मैं इस्वर से प्रात्ना करता हूँ उन्हें सद्यती प्रदान करें और आपके माध्यम से के सोग संबेदना उन सभी परिवारों तक पहुंचाने के लिए प्रात्ना करता हूँ और अपने तथा अपने दल वेरबल इंडियन सोसित हमारा आम दल की तरफ से अपने राष्टियत धजी की तरफ से सोग संबेदना परकट करता हूँ इसमें स्री गनपर सिंग जी जो हमारे गोरगपूर के बगल में पनियरा बिधान सभा है पनियरा से वो एक बार निर्दल चुनाव जीते और दूसरी बार भाष्टा के तरफ से चुनाव जीते गनपर सिंग जी बहुत ही जमीन से जुड़ हूँ आदमी थे गरीबी को देखा था उन्होंने बहुत संघर्ष करके जन सेवा के माध्यम से उन्होंने राजनीती में सफलता पाई थी और उए गोरो साली इतिहास का निर्मार किया था ऐसे मन्नी गनपर सिंग जी के प्रती विशेश रुख से सर्धाजली अर्पित करता हूँ और आपके माध्यम से इस परिवाद को सद्धाजली अर्पित करने की बात सर्ता हूँ और आपके माध्यम से उन्हों तक हमारे दल की तरक से सोफ संदेश पहुंचाने की क्रिपा के धनेवाद आने नेता श्री सुहेल देव भारती समाज पार्टी श्रीयों प्रकाश राजबर देख जी श्री हस्तूस्ट अनन जी जो हमारे आपके बीच में नहीं है उनका निधन 9 नॉमबर 2023 को हो गया उनका जन्म 12 मई 1960 को हुआ था उनका जन्म अस्थान लखनव, सिक्षा अस्थानक, निर्वाचन छेत्र लखनव, पुरुव जिला लखनव और भारती जन्ता पार्टी से तीन बार विदान सभा के सदस पहली बार 2014-16 विदान सभा के फुप चुनाव में सदस प्रथमबा निर्वाचित हुए थे 2017-17 विदान सभा के सदस दूसरी बार निर्वाचित हुए और पान्य योगी आदित नाद जी मंति मंदल पिछली सरकार में प्रावच्की सिक्षायों चिक्रिसा मंत्री रहे नगर विकास और 2022-18 विदान सभा के सदस प्रथमबा निर्वाचित हुए आज हमारे आपके बीच में नहीं हैं हमारी तरब से, हमारी पार्टी की तरब से और पुरे सदन की तरब से हम सदांजली अर्पित करते हैं और सेश हमारे भूत पुरुवर नव सदस जो हमारे आपके बीच में नहीं हैं का निदन हो गया है उनके लिए भी हम अपनी तरप से, अपनी पार्टी की तरप से, पुरे सदन की तरप से, हम सरदांजली अर्पित करते हैं और आपसे निवेदन करते हैं कुछ सौप, संतितत परिवार को आपके तरप से सौप संबेदना बेजने के कििका करें मानिय नेता भार्ती है राश्री कॉंग्रेस श्रीवधिया रात्ना मिश्राई मानिय अध्धर जी मैं कॉंग्रेस पार्टी और अपनी ओर से लखनो पूर्वी विधान सवाशेथ से विधायक वफूर कैबिनेट मंती रहे स्वर्गिया आश्यतोष तंडन जी को आश्यतोष तंडन जी का नदनाम सबके लिए अत्यां दुख्की और अपूर्णिय शक्ती है आश्यतोष कॉपाल तंडन जी का जन 12 मैं 1960 में हुआ था और 9 नवेंबर 2023 में उन्होंने अन्तिम सास ली एक लंबी बिमारी के बाद उनका संपूर्ण राजनितिक जीवन लखनों और प्रिदेश वासियों की सेवा को समर्पित रहा उनकी जन भूमी और कर्मूमी दोनों ही लखनों रही इसलिए लखनों वासियों के हिदे में उनके लिए हमेशा से विशेश थान रहा है और अपने सरल्व सौमे वेक्तित्व रिदुभाशी एवं सादगी के कारण भी आमजन में उन्हें खास लोग प्रियता रही इसलिए लोग उन्हें प्यार से गुपाल जी भी कहते थे उन्होंने लखनों उन्वरस्टी से बैस्लर ओफार्ट्स की डिग्री हासिल की साल 2001 से 2006 तक उन्होंने यूनियन बैंक ओफ इंडिया में डारेक्टर के पद पर काम भी किया जन्सेवा और राजनीत में आनी के प्रेणा उन्हें अपने पिता आदर्निय लाल जी टंडन जी से मिली सभासत से राजपाल के पर्तक का सफर तै करने वाले बाबु जी टंडन जी ने राजनीतिक गुण उन्हें सिखाए और पिता के नक्षे कदम पर चलते हुए प्रदेश की राजनीत में उन्होंने अपनी एक अमिट छाप छोड़ी टंडन जी के व्यक्तित्वर में उनके पिता की ही छवी थी आश्टोष टंडन जी के पिता स्वरगे लाल जी टंडन जी भी उत्तर प्रदेश के एक प्रोहावशाली दिगज राजनीता रहे वो एमप्य और बिहार के पूर राजपाल भी रहे पिता की तरह लगातार तीन बार आश्टोष जी भी विधायक रहे 2014 में भाजपा की टिकेट पर लखनो पूरवी सीट पर हुए उक्चुनौव में जीत कर विधान सभा पहुँचे 2017 में दुबारा जीते और 2022 में हम सब के साथ जीत कर इस सदन के सदय से बने आज तो टर्णन जी ने जी नगर विकास और चिकित्सा शिक्षा मंत्री भी रहे एक जंगप्रिय कर्मट व्यक्तित्वनिष्ट कर्तविनिष्ट जुझारू व उर्जावान राजनेता के रूप में वो सदय उनकी यादे हमारे बीच में रहेंगी लखनो प्रदेश के विकास के लिए उनका अतुनिय योगदान सदय अविस्मर्निय रहेगा इश्वर से प्रात्ना है कि दिवांगर पुर्नात्मा को अपने श्री चर्णों में स्थान दे साथ ही हमारे नौ सदस पूर सदस जो हमारे बीच में नहीं रहे श्री खालिद गौरी जी श्री कृष्ण सिंकर सिंग जी श्री राम पालियादव जी श्री नरेश चंडर जी श्री जगवीर सिंग जी श्री गनपत सिंग जी डॉक्टर दिनेश चोहरी जी श्री अनिल कु दोरे जी श्री महावीर सिंग राणा जी इन सभी को मेरी और मेरे दल की ओर से श्रत हंजली आपसे यही प्रात्ना है कि शुका कुल परिजनों के प्रति हमारी गहरी सुम्वेदना उन तक बहुचा जाने माने नेता जन सत्ता दर लोकतांतरिक कूल रगुराज प्रताफ सिंग राजा भी है मानिय अद्द्द जी श्री आफस्तोस्ट टंडन गोपाल जी की लंबी बिमारी के कारां लगबग 63 वर्स की आई हुए 9 नॉम्बर 2023 को निधन हो गया स्री गोपाल जी की निधन से आज पूरा सदन सोका कुल है स्री टंडन जी का जन्म 12 मही 1960 को उत्तर प्रदेश की राजधाई लगणों में हुआ था वो भाजपा के वरिश नेता और मत्रदेश के पूरु राजपाल आधनी स्री लाजी टंडन जी के पुत्र थे उन्होंने 1980 में लखनव बिश्विद्याले से कला इशनातक की डिगरी के साथ इशनातक की उपादी रातिकी थी स्री टंडन जी सुलावी विदान सवा के उक चुनाव में प्रतम बार विदान सवा सदस निर्वाचित हुए थे दूसरी बार 17 विदान सवा सदस के रूप में निर्वाचित होकर स्री योगी आधितनाजी मंत्र मंदन में प्राबदिक सिच्छा अंची किस्छा नगर विकार जैसे विभिन विवागों के मंत्री के रूप में अपने दायतों का कुसलता पुबग निर्वाचित हुए थ स्री टंडन जी समाज के सभी वर्गों के उत्थान के लिए हमेशा संगर्शरत रहते थे और आजीवन अंतिम सांस तक समाज की सेवा करते रहे स्री टंडन जी के निर्ण से प्रदेश समाज की अपूरी छत्वी है एक जन्प्रिय कर्मट विजहरू रायनेता के रुप में वें सदेव याग किये जाएंगे मैं अपनी तथा अपने दल की ओर से उनके प्रत सद्धा सुमान अर्पित करता हूँ और इस्वर से प्रातना करता हूँ कि दिवंगत आत्मा को अपने स्री चणों में अस्थान दे ता सोका कुल परिजनों को दुख सहने की सक्ति प्रदान करते नेता बहुजन समाज पार्टी श्री उमा शिंगर से अन्य अध्यक जी मैं नेता सदन नेता विरोधी दल के ओंग अन्य सभी जली नेताओं से अपने आपको सफ़त करता हूँ निशित रूप से अन्य अध्यक जी हम सब के लिए बहुत बड़ी दुख का ये समय है पिछले दिनों जो हम लोगों के साथ से विधायक इस सदन में हम लोगों के हिस्था हुआ करते थे आज उनकी बिनाम वो बेखे हैं अध्यक जी उनकी लोग प्रियता और साथ सिल्टा का अंदाजा इससे भी लगाए जा सकता है कि वह जब 2014 में महरते जंदा पार्टी के टिकेट बेट चुनाव दीते थे उस समय उफचुनाव था समझवादी पार्टी के सरकार थी पिर यह उन्होंने उस चुनाव को जीता था तिससे उनकी लोक जिशा के बारे में इस से अधिक कुछ नहीं कहा जा सकता है देखिए उनके साथ हम लोग यहां मंत्री के रूप में जब वो मंत्री थे तो हम लोग विपक्ष में रहके उनसे तमाम सवाल जबाब भी करते थे लेकिन कभी भी उनके जवाब में कभी उते जना कभी उस तरह का कोई पर्टू बाट किया कभी हम लों मुस्मने को नहीं मिला यानि हम लों देखे कि किस तरह सरल सुभाव के थे लेकिन आगम सब के बीच नहीं है इसका हम सब को बहुत दुख है मैं चुकि जादे कुछ नहीं कहूंगा आपसे आगरा करूँगा कि हमारी सोक सम्मेंदरा उनके परिवार तक पहुंचाने की कृपा करें यहूं भगवान से प्राफना करूँगा कि उनके परिवार यहूं उनके चाहने वाले लोगों कोई दुख की गड़ी में दुख स्थान करने की चंता पदान करें मान्य अध्यक जी इसी तरह से हमारे अन्य नो पुर्व विधायक जो हम सब के बीच नहीं हैं जो कभी सदन के हिस्ता हुआ करते थे इसमें स्री खाली गौरी जी है स्री राम पालियादो जी स्री नरेश चंद्र जी स्री जगवीर स्री जी स्री गनपत सिंग जी स्री दिनेश जवरी जी स्री अनील कुमार दोरे स्री महवीर सिंग राणा है मैं इन सभी लोगों के प्रती भी अपनी दुख और सम्बेतना बेक्स वेकस करता हूं और आपसे पुना आगरा करता हूं कि इस सभी परिवार तो कागोल परिवार के पास मारी सोग सम्बेतना पहुंचाने की पिवाद करें मानीय स general minister मीनीय दिख जी मानीय नेता सदन मानीय नेता बिपक्ष और मानिय सभी दलों के नेताओं ने आज जो दिवंगत आत्माओं के प्रती शोक संबेदना विक्त की है मैं उनसे अपने आपको सब्बद करता हूँ और मैं आपसे प्रारता करता हूँ कि मेरी शोक संबेदना इन तवाम दिवंगत आत्माओं के परिवारों तक भिजबा दें हम प्रारता करते हैं कि इश्वर इनके परिवारों को इस दुख को सहिन करने की शक्ति दे दन्यवार उत्रबदेश के विधान सभा के सम्माने चदस्य श्री आश्टूर्ट टंडन गुपाल जी का निदन 9 नमबर 2023 को हो गया श्री गुपाल टंडन एक आदर्श विधायक थे एक विनम्र व्यक्तित्त के प्रतीक थे समाज सेवा जिनके जीवन का एक अभिन अंग था अपने दाइकतों का निर्वान करने के लिए जो सदैफ तत्पर रहते थे शीलता और विनमरता जिनका एक सभाव भी था उनकी पहचान भी थी अगराई जीतिक परिवार में जनम लेने के बाद उन्हों चाईयों पर जिन्हों चाईयों के उपर उनके उज्ज पिता स्वागी शीलाल जी टंडन जी रहे भारती जन्दा पार्टी और संग विचारधारा से पून रूप से समर्पित आव भगत और हस्पिटारिटी जिनके सुभाव में थी कोई भी विक्ति उनके परिवार का हो या बहार का हो उनसे परचित हो या ना हो वो अगर स्वधे टंडन जी के घर में गया तो बिना कुछ आवभवत और स्वागत के उसको वो जाने नहीं देजाए पेशन्स जो कहते हैं वो उनके रग रग में था कई असरों के पर शदेश इलाल जी टंडन जी मिनिस्टर है जैसे मैंने कहा बहुत महत्त पून पदों के उपर है लेकिन उनके परिवार में और विशेश उसे शिगोपाल जी में वो कभी भी अहंकार या कभी भी वो मैं उतर करनी आए कि मैं बहुत बड़े परिवार का बच्चा मानें लिए मुक्रमि नटिश ही होगे आजी तनाशी के नितत्त में उनके साथ वो मिनिस्टर रह विबिन विवागों जीचिसाथ स्वास्त के हूँ नगर विकास के हूँ कोई मिन सम्मानी सदत्प से उनके पास गया हो तो उन्होंने पूरे आदर और संबान के साथ उसका काम किया मेरा शाष्ट वो श्टंडन से एक दम भाई जैसा संबन था 1991 में जब मैं पहली बार विधान सबाँ में जीत कर आया श्रधे टंडन जी का सुने वाचसल ने मुझे पुत्र वत्तम ला इस नाते से कभी कभी मनों विनोद में में कोपाल जी का करता था कि हम भी आपके भाई हैं आप पुत्र हैं तो मैं भी दद तक पुत्र हूँ एक ऐसा परिवार का एक ऐसा सदस हम सब के बीच से चला गया है जिसने हर समंधों को बखू भी निवाया परिवार को एक साथ लेकर कैसे चला जा सकता है यह उनसे कोई सीख सकता था बेटी के प्रती कैसे स्ने और वाचसल हो सकता यह उनसे सीखा जा सकता था एक पिता एक माता पिता का कैसे आदर्श पुत्र हो सकता यह उनसे सीखा जा सकता विकत कुछ वर्षों से लग बख जब से शदे टंडन जी की शदे लाजी टंडन जी की तविय ठीक नहीं तब से उनका स्वास ठीक नहीं था लेकिन उनकी एक्षा शक्ति और समाज के लिए काम करने का एक सबाव का नंगरविकास मंतरी होने के बाद भी वो कभी-कबी कहते थे कि लोग उनसे वो पिक्षा करते हैं कि वो श्रिडला जी टंडन जैसे वैसे बनने का प्रहाँस किया मिनिस्टर हम वने के बाद भी कभी कभी मेरे पास आते थे कि आप ने बाबू जी के साथ काम किया है मंत्री होने के नाते से मुझे बताए कि कैसे तो चीछने में भी अपने आपको उनको कभी यह बड़ पन नहीं होता मैं बढ़ा हूं तो किसी से सीख नहीं से श्याश्तो उस्टंडन जी के ना रहने पर फार्टी जन्ता पार्टी ने एक आदर शिकार करता लखनव में उनकी विधान सबा और लखनव वासियों ने एक अच्छा जन प्रत्रित दी और इस विधान सबा के सबीस सम्मानित सदसों ने एक अपना साथी और मित्र कोया है श्याश्तो उस्टंडन के ना रहने पर जो रिक्टता है उसके पर पाना कटी नो श्याश्तो उस्टंडन घुपाजी का जन्म बारा मई 1960 में लखनो में हुआ था उन्होंने सना तक किस्छा ग्रहन की थी श्याश्तो उस्टंडन को पाली वर्ष 2014 के उप्चिनाव में 2017 तथा 2022 के सामाने निर्वाचन में निर्वाचन छेतर लखनो पूर से जिला लखनो से भारती जनता पार्टी के टिकट पर विधान सबा के सद़ से निर्वाचित हुए थी श्याश्तो उस्टंडन को पाली वर्ष 2017 से 2022 तक श्योगी आदित तनाथ मंट्री मंडल में प्रावधिक शिक्षा एवन चिक्षा शिक्षा तथा नगर विकास मंद्री रहे वो पूर में विधान सबा के नियम समिती के तता प्रश्ट एम संदर्व समिती के एम वर्तमान में विशेशा दिकार समिती के सदस्य थे वो यूनियन बैंक ओफ इंडिया के डारेक्टर रहे तता शिव अन्नपूर्णा ट्रस्ट धरमशाला श्रीकोनेश्वर महादेव मंदिर ट्रस्ट तता लाल जी टंडन फाउंडेशन ट्रस्ट के अध्यक्ष एम विभिन शिक्षन संस्थाओं के ट्रस्टी भी थे समाज सेवा एवं राजनीती उनके विशेश रुचित श्रियाश्तु श्रिणन गुपाल जी के निदन से प्रदेश ने कुशल राजनीति गए एक समाज सेवी ठोदिया है उत्तर बदेश विधान सबागे भूतपूर सदस्ट श्रिक खालिक गौरी का 25 अपरेल 2021 को निदन हो गया वो लगवग चोहतर वर्ष के लिए श्रिक खालिक गौरी का जन्ब एक दिसंबर 1947 को जिलाहरदोई में हुआ था उन्होंने बी-ए, एल-एल-बी तथा डी-पी-ए की शिक्षा ग्रेंड की थी श्रिक खालिक गौरी वर्ष 1991 के मध्यावती चुनाव में निर्वाचन छेट पिहानी जिलाहरदोई से भारती राश्टी कांगरिस के टिकट पर विदान सवा के सदस निर्वाची तोए थे श्रिक खालिक गौरी ने विबिन आंदोलोनों के अंतरगत गिरफतारी दी तथा एक दिन बंदी भी रहे वे जिला यूए कांगरिस हर्दोई के अध्यक्ष भारती राश्टी कांगरिस हर्दोई के जिला परशिक चक तथा जिला कांगरिस कमीटी के मामंत्री भी रहे उत्तरबरेश विधान सभागे भूतपूर सदसे श्रीकृष्ण किंकर सिंग का उबनी सगर्ष दो और तेईस को निदन हो गया वे लगवग 72 वर्ष के थे श्रीकृष्ण किंकर सिंग का जन्म 6 दिसंबर उन्नीस सो क्यावन में ग्राम बेलाडी रानीपूर जिलाबस्ती में हुआ था उन्होंने बिये के शिक्षा ग्रैंड की थी श्रीकृष्ण किंकर सिंग वर्ष 1989 निर्वाचन चेतर कप्तान गंच जिलाबस्ती से निर्दली सदस के रूप में विदान सबागे सदस से निर्वाचित हुए थी श्रीकृष्ण किंकर सिंग बहादुर कुर के छेतर प्रमुख नाराइन महाविद जालेच चातर संग के अध्यक्ष किसान इंटर कॉलेज नरहा के प्रबंदक जला ग्राम प्रदान संग्टन के अध्यक्ष तथा जला पंचाइद बस्ती के अध्यक्ष भी रहे असहाए एंट गरीबों के हिद के लिए कारी करना उनकी विशेश उची थी श्री कृष्ण किंकर सिंग के निदन से प्रदेश ने कुशल भाई जितिग्य एम समाथ से भी खो दिया है उत्तबरेश विदान सभागी बूदपूर सद्थ से श्री राम पालियादो का 28 अगस्त 2023 को निदन हो गया वे लबग साथ वर्ष के थे श्री राम पालियादो का जनुद 2 फरवरी 1964 को ग्राम भानपूर जिलासीतापूर में हुआ था उन्होंने सनातक के चिक्षा ग्रहन की थे श्री राम पालियादो वर्ष 2002 वर्ष 2012 निरवाचन चेत्र विस्वा जिलासीतापूर से समाजवादी पार्टी के टिकेट पर विधान सबागे से निरवाचित हुए थे श्री राम पालियादो उत्तर प्रदेश विधान सबागे विभिन्न समितियों के सदसरे विग्रामेन, ग्रामोद्योग विकास संस्थान, विस्वा तथा डॉक्टर राम नौर लोया शिक्षन संस्थान सीतापूर के अध्यक्ष भिरे समाज सेवा तथा द्यन उनकी विशेश उची थी स्री राम पारियादों के निदन से प्रदेश ने कुशन राइडितियों के समाज सेवी खो दिया है उत्तर प्रदेश विधान सबागे भूतपूर सदस स्री नरेश चंड का एक सिकंबर दोजाट तेईस को निदन हो गया वालग वक्त चौरासी वर्ष के था शिरनरेश चंड का जन एक जनवरी 1940 को जिला लखीमपूर खीरी में हुआ था उन्हेंने बीए एललबी के शिक्षा करांड की थी शिरनरेश चंड वर्ष उन्हेस उससफटर में निर्वाचंड चेतर लखीमपूर जला खीरी से जन्ता पार्टी के टिकट पर विठान सबागे सदस्ते निर्वाचित हुए थे राज नीती एम समाजिक जीवन में शिरनरेश चंड लखीमपूर खीरी के नगर जन्संग पार्टी के महामंत्री रहे वे अनेग समाजिक एम स्चेक्षिक संस्ताओं से सब्बद रहे तथा विबिन शिक्षन संस्ताओं के समितियों के सदस्रे वे वे विबिन आंदोलनों के अंतरगत कारागार में बंदी विरे महापुर्शों की जीवनी पढ़ना इंपत्र पत्रिकाओं के अध्यन में उनकी विशेश हुची थी सिनरेश्चन के निदन से प्रदेश ने कुशल राज जितिक एम समाज से भी खो दिया है उत्रदेश विदान सभा की होदपूर सदसे शी जग्वीर सिंग का 14 स्थमबर 2023 को निदन हो गया वो लगबक 83 वर्ष के थे शी जग्वीर सिंग का जन्म 10 दिसंबर 1940 को पल सेड़ा तहसील खैब जिला अलिगर्ड में हुआ था उन्होंने हाई स्कूल तक के शिक्षा ग्रहन की थी शी जग्वीर सिंग वर्ष 1985 में लोग दल 1989 1993 में जन्ता दल से निर्वाचन शेतर खैब जिला अलिगर्ड से विदान सभा के सदद से दिर्वाचित हुए शी जग्वीर सिंग विभिन आंदोलोनों के अंतरगत जिला कारागार अलिगर्ड में बंदीर है वे अलिगर्ड के विभिन शिक्षंड संस्थानों के सदद से भिरे राई नीतिक समाज सेवा एम अध्यन उनकी विश्यश हुची थी शी जग्वीर सिंग का निदन से प्रदेश ने कुशल राई डी थी कि एम समाज से भी हो दिया है उत्तरप्देश विभिन सभा के वोद्पूर सदद से स्री गंपत सिंग का 19 सितंबर 2023 को निदन हो गया वो लबग 74 वर्ष के थी शीगणपत सिंग का दियम 15 दिसंबर 1949 को टिगरा पीपी गंच जिला गोरखपूर में हुआ था उन्होंने में तक के शिक्षा ग्राण की थी शीगणपत सिंग वर्ष 1989 में निर्दलियत था 1993 में भारतियंता पार्टी के टिकट पर शीगणपत सिंग 1989 में निर्दलियत था 1993 में भारतियंता पार्टी के टिकट पर निर्वाचन छेतर पनियारा जरा महाराज गंच से बिदान सबाग था